तो आज की इस वीडियो में हम लोग class 11 Mathematics का chapter 1 sets चैप्टर का exercise 1.6 से क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3, 4 और 5 को सॉल्व करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने exercise 1.1 से लेके 1.5 तक कंप्लीट कर दिया है। अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को नहीं देखा है तो सारे वीडियोस का प्लेलिस्ट का लिंक्स इस वीडियो के नीचे आप लोगों को मिल जाएगा। आप उस लिंक के ऊपर क्लिक करके उन सारे वीडियोस को एक एक करके देख सकते हैं। और अगर आपने अभी तक अपना प्यारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप हमारे चैनल को फॉलो करेंगे तो class 11 Mathematics के लिए आप लोगों को कोई भी एक्स्ट्रा ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने से पहले हम लोगों को ये जो थ्योरम है इस थ्योरम को प्रूफ करना पड़ेगा। और ये जो थ्योरम है इस थ्योरम का प्रूफ एग्जाम के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है और बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया है। इस थ्योरम में क्या कहा गया है, देखिए इसमें कहा गया है if capital A and capital B are finite sets then N A union B is equal to N A plus N B minus N A intersection B. अब यहां पर एन का मतलब क्या है, यहां पर N means number of elements. तो अगर हम लोग ये जो लाइन है इस लाइन को लैंग्वेज में पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, इसको हम लोग कुछ इस तरह से पढ़ेंगे, number of elements in A union B is equal to number of elements in A plus number of elements in B minus number of elements in A intersection B. तो किसी भी दो फाइनाइट सेट ए और बी के लिए ये थ्योरम हमेशा वैलिड होता है। तो चलिए यहां पर हम लोग इस थ्योरम को प्रूफ कर लेते हैं। तो प्रूफ के स्टार्टिंग में ही यहां पर हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहां पर मान लेंगे let number of elements in A be M, मतलब ए सेट में आपका एम नंबर ऑफ एलिमेंट्स है and number of elements in B be M dash. तो यहां पर हम लोगों ने मान लिया ए सेट में आपका एम एलिमेंट्स है और बी सेट में आपका M dash number of elements है। अब यहां पर देखिए दो केस आएगा, case number one, case number one. अब केस नंबर वन में यहां पर हम लोग क्या करेंगे, केस नंबर वन में हम लोग ये एज्यूम करेंगे ए और बी दोनों क्या है, दोनों डिसजॉइंट सेट है। डिसजॉइंट सेट मतलब ए और बी दोनों डिसजॉइंट सेट मतलब A intersection B is equal to five. इसका मतलब क्या, इसका मतलब है आपका ए और बी दोनों सेट में कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है। तो केस नंबर वन में हम लोग एज्यूम करेंगे let, let A and B are disjoint, disjoint sets. तो यहां पर हम लोगों ने एज्यूम कर लिया केस नंबर वन में ए और बी दोनों में कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है। That is, that is क्या हो जाएगा, that is A intersection B is equal to five. Therefore, तो अगर A intersection B equal to five है मतलब क्या है, ए और बी में कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है, इसीलिए तो यहाँ पर ए और बी डिसजॉइंट है और इसीलिए ही यहाँ पर ए इंटरसेक्शन बी फाइव हुआ है। तो ए इंटरसेक्शन बी फाइव मतलब क्या है, ए इंटरसेक्शन बी में कोई भी एलिमेंट नहीं है, तो देयरफॉर हम लोग लिख सकते हैं therefore N A intersection B is equal to zero. अब देखिए अगर हम लोग इसका वेन डायग्राम बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे, तो यहां पर हम लोग इसका वेन डायग्राम बना लेते हैं केस, केस वन का। तो ये हमारा यूनिवर्सल सेट है और यहां पर हम लोग ए और बी को यहां पर सेपरेट करके देंगे, क्योंकि यहां पर ए और बी दोनों क्या है, दोनों डिसजॉइंट सेट है, मतलब दोनों में कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है। तो ये हमारा ए हो गया, ये हमारा बी हो गया, इसमें आपका एम एलिमेंट्स है, इसमें आपका M dash number of elements है। तो therefore, therefore N A union B, N A union B is equal to, अब एन ए यूनियन बी क्या होगा, देखिए एन ए यूनियन बी मतलब ए और बी का नंबर ऑफ एलिमेंट्स को यहां पर हम लोगों को लेना है। अब मान लीजिए, देखिए मान लीजिए हमारा ए सेट है आपका वन टू और बी सेट है आपका थ्री फोर, तो इसमें देखिए कोई भी कॉमन एलिमेंट्स नहीं है ये दोनों एलिमेंट, ये दोनों सेट में। दैट मींस यहां पर अगर हम लोग ए यूनियन बी करेंगे तो कितना एलिमेंट्स आएगा, कितना एलिमेंट्स आएगा, वन टू थ्री फोर आएगा। तो जब ए और बी में कॉमन एलिमेंट्स नहीं होता है तो उस केस में N A union B is nothing but क्या, N A union B is nothing but N A plus N B. तो यहां पर देखिए ए और बी में कॉमन एलिमेंट्स नहीं है, that means N A union B क्या हो जाएगा, M plus M dash. N A मतलब एन ए में कितना एलिमेंट है, एम एलिमेंट है, और एन बी में कितना एलिमेंट है, एम डैश। तो यहां पर N A union B equal to हम लोग लिखेंगे M plus M dash, this is equal to, this is equal to, यहां पर देखिए इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं ना M plus M dash minus zero, minus zero ऐसे ही यहां पर हम लोगों ने दे दिया। दिस इज इक्वल टू, अब एम का मतलब क्या है, एम का मतलब क्या है, एन ए, तो यहां पर हम लोग लिख लेंगे N A, then plus M dash, M dash का मतलब क्या है, एन बी, तो यहां पर हम लोग लिख लेंगे N B, then minus zero, zero को हम लोग क्या लिख सकते हैं, एन ए इंटरसेक्शन बी, तो यहां पर हम लोग दे देंगे एन ए इंटरसेक्शन बी। तो ये देखिए फॉर्मूला यहां पर प्रूफ हो गया केस नंबर वन में। केस नंबर वन में हम लोगों ने ये माना था ए और बी दोनों सेट में कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है। अब आइए केस नंबर टू में, केस नंबर टू, अब केस नंबर टू में यहां पर हम लोग मानेंगे ए और बी दोनों डिसजॉइंट सेट नहीं है। तो केस नंबर टू में यहां पर हम लोग लिखेंगे let, let A and B are not disjoint. तो दोनों डिसजॉइंट सेट नहीं है, दैट मींस दोनों में कुछ एलिमेंट्स आपका कॉमन है। एंड लेट, तो कुछ एलिमेंट्स कॉमन है तो एंड हम लोग मान लेते हैं and let N A intersection B, मतलब ए और बी दोनों सेट में आपका P number of common element है। कितना कॉमन एलिमेंट है, P number of common element है। तो यहां पर अभी केस नंबर टू में हम लोगों ने ये एज्यूम कर लिया ए और बी दोनों डिसजॉइंट सेट नहीं है, तो दोनों डिसजॉइंट सेट नहीं है, दैट मींस कुछ एलिमेंट्स कॉमन होंगे, तो वो number elements in A intersection B हम लोगों ने मान लिया पी। अभी इसका वेन डायग्राम हम लोग बनाते हैं। तो इसका वेन डायग्राम मैं यहां पर इसका वेन डायग्राम बना रहा हूं।
तो ये यहाँ पर हम लोगों ने एक रेक्टेंगल दे दिया और ये हमारा यूनिवर्सल सेट है। तो इसके इसमें देखिए ए और बी दोनों डिसजॉइंट नहीं है, तो यहाँ पर हम लोग ए और बी का कुछ पोर्शन यहाँ पर कॉमन मार्क करना पड़ेगा। तो ये हमारा ए है, ये हमारा बी है। अब यहाँ पर देखिए ये जो पोर्शन है, ये जो पोर्शन है ये आपका कॉमन पोर्शन है और इस कॉमन पोर्शन में कितना नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, इस कॉमन पोर्शन में आपका पी नंबर ऑफ एलिमेंट्स है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, ये जो कॉमन पोर्शन है, ये जो कॉमन पोर्शन है ये क्या है, A intersection B common portion है और इस कॉमन पोर्शन में हम लोगों ने माना है पी नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, तो यहां पर हम लोगों ने पी दे दिया। अब यहां पर देखिए ये जो, ये जो पोर्शन मैं मार्क कर रहा हूं ये क्या है, ये हमारा एन ए है, ये क्या है, number of elements in A. अब टोटल एन ए कितना है, एन ए कितना है, एन है आपका एम, मतलब ये जो पूरा सेट है इस पूरा सेट में कितना एलिमेंट्स है, एम एलिमेंट्स है। मैं यहां पर ड्रॉ कर रहा हूं, समझने के लिए मैं यहां पर ड्रॉ कर रहा हूं सेपरेट। अब यहां पर हमारा पी एलिमेंट्स है और पूरा सेट ए में कितने एलिमेंट्स है, पूरा सेट ए में आपका एम एलिमेंट्स है, तो पूरा में आपका एम एलिमेंट्स है, यहां पर आपका पी एलिमेंट्स है, तो यहां पर कितना होगा, टोटल एम से पी माइनस कर देंगे तो ये जो, ये जो पोर्शन है, ये जो पोर्शन है, ये, ये जो पोर्शन है, इस पोर्शन में कितना एलिमेंट्स आएगा, एम माइनस पी। सिमिलरली इसमें आइए, पूरा बी में कितना एलिमेंट्स है, पूरा बी में आपका एम डैश एलिमेंट्स है और कॉमन पोर्शन में आपका पी एलिमेंट्स है। तो ये जो पार्ट है, ये, ये जो पार्ट है, ये मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, ये जो पार्ट है इस पार्ट में कितना एलिमेंट्स आएंगे, इस पार्ट में आपका M dash minus P elements आ जाएंगे। तो यहां पर हम लोग ये जो पोर्शन है इस पोर्शन में कितना एलिमेंट्स होगा, थोड़ा सा बड़ा करके आप फिगर को ड्रॉ करिएगा। इस पोर्शन में हमारा M dash minus P elements है और ये जो पोर्शन है इस पोर्शन में कितना एलिमेंट्स है, इस पोर्शन में हमारा एम माइनस पी एलिमेंट्स है। अभी आइए now, now N A union B, N A union B मतलब ए और बी दोनों को मिला के यहां पर हम लोगों को लिखना है, मतलब ए और बी का टोटल एलिमेंट्स हम लोगों को लिखना है। अब देखिए N A union B, N A union B मतलब पूरा ये जो दो सेट है दोनों का टोटल हम लोगों को करना है। टोटल करना है मतलब टोटल, टोटल में देखिए ये पोर्शन, ये जो पोर्शन है इस पोर्शन को लेंगे, देन प्लस इस पोर्शन को लेंगे, देन प्लस इस पोर्शन को हम लोग लेंगे। तो यहां पर इस पोर्शन में कितना है, एम माइनस पी एलिमेंट है, तो यहां पर हम लोग लिखेंगे एम माइनस पी, देन क्या आएगा, देन आएगा आपका प्लस पी, देन क्या आएगा, देन आएगा आपका एम डैश माइनस पी। तो यहां पर देखिए पी पी तो कैंसिल हो गया, दिस इज इक्वल टू क्या, this is equal to M plus M dash और माइनस पी को हम लोग लास्ट में लिखेंगे। This is equal to M, M क्या है देखिए, एम मतलब N A, then plus M dash, M dash मतलब क्या, N B, then minus P, P मतलब एन ए इंटरसेक्शन बी। तो यहां पर हम लोग लिख लेंगे एन ए इंटरसेक्शन बी।
तो इस केस में भी देखिए यहाँ पर हमारा फॉर्मूला प्रूफ हो गया। तो ये फॉर्मूला दो केस में यहाँ पर हम लोगों ने प्रूफ किया। अगर ए और बी दोनों डिसजॉइंट सेट हो तो यहाँ पर हम लोगों ने प्रूफ कर दिया, और अगर ए और बी दोनों डिसजॉइंट सेट ना हो, मतलब दोनों में अगर p number of elements common हो, तो उस केस में भी हम लोगों ने फॉर्मूला को प्रूफ कर दिया। और मेरे ख्याल से यहाँ पर इस फॉर्मूला का प्रूफ आप लोगों को समझ में आया होगा। अभी यहाँ पर आप वीडियो को पॉज करके कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए और इस थ्योरम का प्रूफ यहाँ पर आप प्रैक्टिस करिएगा। एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में इस थ्योरम का प्रूफ पूछा गया है। अभी हम लोगों को क्या करना है, अभी हम लोगों को इस थ्योरम को यूज करके क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 5 तक इस वीडियो में सॉल्व करना है। चलिए एक एक करके क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन नंबर 1, पहला क्वेश्चन नंबर 1 में बोल रहे हैं देखिए, if capital X and capital Y are two sets such that N X equal to 17, N Y is equal to 23 and N X union Y is equal to 38, तो हमें यहां पर एन एक्स इंटरसेक्शन वाई निकालना है। तो यहां पर जस्ट हम लोग उस फॉर्मूला को यूज करेंगे। इन प्लेस ऑफ ए यहां पर एक्स दिया गया है और इन प्लेस ऑफ बी यहां पर वाई दिया गया है। तो सॉल्यूशन के स्टार्टिंग में ही यहां पर हम लोग क्या करेंगे, जो गिवन है वो यहां पर हम लोग लिख लेंगे। तो गिवन क्या क्या दिया गया है, given N X equal to, N X equal to कितना 17, then N Y, N Y is equal to कितना 23, then N X union Y, N X union Y कितना 38, और हम लोगों को निकलना क्या है, हम लोगों को निकलना है एक्स इंटरसेक्शन वाई, तो N X intersection Y is equal to question mark. अभी यहां पर हम लोग फॉर्मूला को लिख लेंगे, तो we know, we know N X union Y is equal to N X, just in place of A यहां पर एक्स है और इन प्लेस ऑफ बी यहां पर वाई है, तो N X union Y is equal to N X plus N Y minus N X intersection Y. अभी यहां पर हम लोग करस्पॉन्डिंग वैल्यूज पुट करेंगे। एन एक्स यूनियन वाई का वैल्यू दिया गया है आपका 38, तो यहां पर हम लोग लिख लेंगे 38 is equal to N X मतलब कितना 17, 17 लिख लिया, then plus N Y, N Y का मतलब एन वाई का वैल्यू दिया गया है आपका 23, तो यहां पर हम लोगों ने 23 पुट कर दिया, then minus N X intersection Y तो हम लोगों को निकालना है, तो यहां पर हम लोगों ने इसको लिख लिया। This, this implies 38 is equal to 23 plus 17 करेंगे तो कितना आएगा, ये आ जाएगा आपका 40, then minus N X intersection Y. अभी ये जो एन एक्स इंटरसेक्शन वाई इस साइड में है, इसको हम लोग लेफ्ट साइड में लेके जाएंगे, तो इस साइड में ये माइनस है, लेफ्ट साइड में लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा आपका प्लस, तो N X intersection Y is equal to 40 और 38 को हम लोग राइट साइड में लेके आएंगे तो ये हो जाएगा आपका माइनस 38। अभी 40 माइनस 38 करेंगे तो ये आ जाएगा आपका 2। तो फाइनली यहाँ पर एन एक्स इंटरसेक्शन वाई को हम लोगों को निकालना था, तो यहाँ पर हम लोगों ने इसको सॉल्व करके सिंप्लीफाई करके यहाँ पर निकाल लिया, एन एक्स इंटरसेक्शन वाई का वैल्यू आया है आपका 2। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 1 का सॉल्यूशन, और मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर 1 का सॉल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 को सॉल्व करते हैं।
क्वेश्चन नंबर 2 में यहां पर हम लोगों को दिया गया है, देखिए if capital X and capital Y are two sets such that X union Y has 18 elements, मतलब n X union Y is equal to 18 दिया गया है, X has 8 elements मतलब n x equal to 8 दिया गया है, Y has 15 elements मतलब n y equal to 15 दिया गया है। How many elements does X intersection Y, मतलब X intersection Y में कितना एलिमेंट्स आएगा ये हम लोगों को निकालना है। तो सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन है, चलिए इसका सोल्यूशन शुरू करते हैं। तो यहां पर हम लोग सॉल्यूशन के स्टार्टिंग में ही यहां पर हम लोग लिखेंगे गिवन क्या क्या दिया गया है, दिया गया है देखिए n X union Y is equal to 18, then n x equal to 8, then n y is equal to 15। हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है n X intersection Y is equal to question mark. तो यहां पर हम लोग पहले तो फॉर्मूला को लिख लेंगे, we have, we have n x union y is equal to n x plus n y then minus n x intersection y. This implies अभी n x union y का वैल्यू दिया गया है आपका 18, तो यहां पर हम लोग लिख लेंगे 18 is equal to n x का वैल्यू दिया गया है 8, तो 8 लिख लेंगे, देन प्लस एन वाई का वैल्यू दिया गया है आपका 15, तो plus 15 minus n x, n x intersection y. This implies 18 is equal to 8 plus 15 करेंगे तो ये हो जाएगा आपका 23 माइनस एन एक्स इंटरसेक्शन वाई। अभी एन एक्स इंटरसेक्शन वाई को हम लोग लेफ्ट साइड में लेके आएंगे तो ये इस साइड में माइनस है, इस साइड में जब आएगा लेफ्ट साइड में जब आएगा तो ये हो जाएगा आपका plus n x intersection Y को हम लोगों ने लेफ्ट साइड में लेके आ गया इज इक्वल टू 23 और 18 को राइट साइड में लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा आपका माइनस एट्टीन। अभी 23 माइनस 18 करेंगे तो कितना आएगा, ये आ जाएगा आपका 5। तो finally n x intersection Y का वैल्यू आ गया आपका 5 और ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 2 का कंप्लीट सॉल्यूशन। और मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर 2 का कंप्लीट सॉल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 में यहां पर हम लोगों को दिया गया है, देखिए in a group of 400 people 250 can speak Hindi and 200 can speak English. How many people can speak both Hindi and English? तो टोटल यहां पर हम लोगों को एक ग्रुप में टोटल 400 पीपल दिया गया है। उन 400 पीपल में से 200 आपका हिंदी बोल पाते हैं, 200 पीपल, 250 आपका हिंदी बोल पाते हैं, 200 पीपल आपका इंग्लिश बोल पाते हैं। और हम लोगों को निकालना है कितने लोग इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज बोल पाते हैं, ये हम लोगों को निकालना है। अब यहां पर देखिए सिंबल तो नहीं दिया गया है, तो यहां पर सॉल्यूशन के स्टार्टिंग में ही यहां पर हम लोग सिंबल दे देंगे। तो यहां पर हम लोग सिंबल दे देंगे, तो यहां पर हम लोग एज्यूम करेंगे let H be the set of people who speak Hindi. तो यहां पर हम लोग हिंदी को एच से ही डिनोट करेंगे, तो let H be the set, H be the set of people H be the set of people who speak Hindi, who speak Hindi. उसके बाद इंग्लिश को भी हम लोगों को एज्यूम करना पड़ेगा। E be the, E be the set of people who speak English, who speak English. अभी यहां पर हम लोगों ने एज्यूम कर लिया। अभी यहां पर हम लोग डायरेक्टली सिंबॉलिकली लिख लेंगे। तो therefore, therefore N H union E, N H union E, तो ये टोटल को रिप्रेजेंट करेगा। तो टोटल कितना है हमारे पास 400 पीपल है, तो एन एच यूनियन ई हो गया आपका 400, कॉमा एन एच, एन मतलब number of elements in H, N H मतलब number of elements in H, मतलब हिंदी कितने लोग बोल पाते हैं, कितने हैं आपका 250, तो यहां पर हम लोग दे देंगे 250। Then comma N E, E मतलब कितने लोग आपका इंग्लिश बोल पाते हैं, तो कितने लोग हैं ऐसे 200, तो एन ई हो गया आपका 200। अभी हम लोगों को निकालना है कितने लोग आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज बोल पाते हैं, ये हम लोगों को निकालना है। दैट मीन्स हम लोगों को निकालना है एन एच इंटरसेक्शन ई निकालना है, तो ये हमारा क्वेश्चन मार्क दे दिया। अभी यहां पर हम लोग पहले तो यहां पर फॉर्मूला को यहां पर लिखेंगे, we know, we know N H union E. देखिए फॉर्मूला में just in place of A यहां पर एच है और इन प्लेस ऑफ बी यहां पर ई है, तो सेम फॉर्मूला को हम लोगों को यहां पर लिख लेना है। N H union E is equal to N H plus N E minus N H intersection E. This implies, अब एन एच यूनियन ई का वैल्यू कितना है 400, तो यहां पर हम लोगों ने 400 पुट कर लिया, is equal to N H, N H का वैल्यू कितना है 250, तो यहां पर हम लोग पुट कर लेंगे 250, then plus N E कितना है 200, तो यहां पर हम लोग पुट कर लेंगे 200, देन माइनस ये तो वैल्यू नहीं है, तो यहां पर हम लोग इसको एज इट इज रख देंगे। This implies 400 then is equal to 250 plus 200, ये हो जाएगा आपका 450, then minus N H intersection E. अब यहां पर ये जो minus N H intersection E है इसको हम लोग लेफ्ट साइड में लेके आएंगे, तो ये हो जाएगा आपका plus N H intersection E is equal to 450 minus इस 400 को हम लोग राइट, राइट साइड में लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा आपका माइनस 400। अब 450 माइनस 400 करेंगे तो ये हो जाएगा आपका 50। तो यहां पर हम लोगों को दोनों लैंग्वेज कितने लोग बोल पाते हैं ये निकालना था, तो यहां पर हम लोगों ने निकाल लिया कितने लोग हैं 50 लोग। तो यहां पर अभी हम लोग फाइनली कंक्लूजन में लिखेंगे therefore 50 people, 50 people can speak both Hindi and English, can speak both Hindi and English. तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 3 का कंप्लीट सॉल्यूशन और मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर 3 का कंप्लीट सॉल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 में दिया गया है, देखिए, if S and T are two sets such that S has 21 elements, मतलब N S equal to 21 दिया गया है, T has 32 elements, मतलब N T equal to 32 दिया गया है, and S intersection T has 11 elements, मतलब N S intersection T equal to 11 दिया गया है। How many elements does S union T have, तो N S union T हम लोगों को निकलना है। तो चलिए यहां पर सॉल्यूशन शुरू करते हैं। तो यहां पर हम लोग पहले तो लिखेंगे given, given N S equal to, N S equal to कितना दिया गया है 21, then comma N T मतलब number of elements in T है आपका 32, then N S intersection T कितना है, N S intersection T दिया गया है आपका 11। हम लोगों को निकलना क्या है, हम लोगों को निकलना है S union T, N S union T है हमारा क्वेश्चन मार्क। तो अभी पहले तो यहां पर हम लोग फॉर्मूला लिखेंगे, we know, we know N S union T is equal to N S plus N T minus N S intersection T. अभी ये तो हम लोगों को निकलना है, तो राइट साइड में हम लोग जो वैल्यूज यहाँ पर हम लोगों को दिया गया है वो पुट कर लेंगे। तो एन एस दिया गया है आपका 21, then plus N T दिया गया है आपका 32, then minus N S intersection दिया गया है आपका एन एस इंटरसेक्शन टी दिया गया है आपका 11। तो हम लोगों ने पुट कर लिया। दिस इज इक्वल टू, अभी 21 प्लस 32 करेंगे तो ये हो जाएगा आपका 53, देन माइनस 11। अभी 53 माइनस 11 करेंगे तो कितना आएगा, ये आ जाएगा आपका 42। तो फाइनली यहाँ पर एन एस यूनियन टी का वैल्यू आया है आपका 42। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 4 का कंप्लीट सॉल्यूशन और मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर 4 का कंप्लीट सॉल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 में यहां पर हम लोगों को दिया गया है, देखिए, if capital X and capital Y are two sets such that X has 40 elements, X union Y equal to X union Y has 60 elements and X intersection Y has 10 elements. तो हम लोगों को निकलना क्या है, देखिए how many elements does Y have. तो सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन है, जस्ट डाटा को यहाँ पर इंटरचेंज किया गया है। तो सॉल्यूशन के स्टार्टिंग में ही यहाँ पर हम लोग लिखेंगे given, given N X equal to 40, then comma N X union Y is equal to 60, then comma N X intersection Y दिया गया है आपका 10। हम लोगों को निकलना है Y में कितना एलिमेंट्स है, मतलब number of elements in Y is question mark. तो पहले तो यहां पर हम लोग फॉर्मूला को लिखेंगे, we know, We know n x union y is equal to n x plus n y minus n x intersection y. अभी यहां पर करस्पॉन्डिंग वैल्यूज को पुट करेंगे, n x union y। अब n x union y कितना है 60, तो यहां पर हम लोग दे देंगे 60 is equal to n x, n x कितना है 40, तो 40 दे दिया। Then plus n y, n y कितना है, ny तो हम लोगों को निकालना है तो ny रख दिया। Then minus n x intersection y, n x intersection y कितना है 10, तो यहां पर हम लोगों ने 10 दे दिया। This implies 60 is equal to 40 minus 10 कितना हो जाएगा, इस साइड में हो जाएगा 40 माइनस 10 करेंगे तो ये हो जाएगा आपका 30। So 30 plus n y, this implies 60। अभी इस 30 को हम लोग लेफ्ट साइड में लेके आएंगे तो ये हो जाएगा आपका minus thirty is equal to n y. अभी 60 माइनस 30 करेंगे तो ये हो जाएगा आपका 30 is equal to n y. तो हम लोगों को निकालना था y में कितना एलिमेंट्स है, तो y में कितना एलिमेंट्स है 30 एलिमेंट्स है। तो फाइनली यहां पर आप कंक्लूजन में लिख लेंगे therefore, therefore the set y has 30 elements. जी, जो जो क्वेश्चन में मैंने कंक्लूजन नहीं लिखा है आप इस तरह से कंक्लूजन लिख लीजिएगा। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 5 का कंप्लीट सॉल्यूशन, और मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर 5 का कंप्लीट सॉल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। बाकी जो क्वेश्चन 6 7 8 रह गया है, 3 क्वेश्चन ही रह गया है, उन तीनों क्वेश्चन को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व कर लेंगे। तो उसके बाद हमारा एक्सरसाइज 1.6 भी कंप्लीट हो जाएगा। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप लोगों को बताना है, और अगर आपने अभी तक अपना प्यारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लीजिए। Thank you friends for watching this video.